नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप किस तरह से Home Screen style change कर सकते हैं। Home Screen style change करने का मतलब यहाँ पे ये है कि आपका अभी होम स्क्रीन जो है ना, ये ड्रॉअर मोड में है, यानी कि होम स्क्रीन तो आपका ये है, लेकिन सारे एप्लीकेशन यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे एक तरह से देखा जाए तो ये सारे सिर्फ शॉर्टकट है, यहाँ से आप रिमूव कर देते हो, लेकिन यहाँ पे आपके एप्लीकेशन होते हैं सारे। तो किस तरह से आप इस तरह का कुछ होम स्क्रीन सेट कर सकते हो, या फिर आपका डबल स्क्रीन है तो किस तरह से आप ड्रॉअर को हटा सकते हो। ओके, तो आपको होल्ड करना है कहीं भी खाली स्क्रीन पे, किसी भी स्क्रीन पे जहाँ भी खाली दिखे ना वहाँ पे टच करो और टच करके रखो। इसके बाद होम स्क्रीन सेटिंग पे जाओ और आपको यहाँ पे होम स्क्रीन स्टाइल का ऑप्शन मिल जाता है। स्टाइल पे जाओ और यहाँ पे स्टैंडर्ड कर लो। स्टैंडर्ड का मतलब मैं आपको बताता हूँ, जैसे यहाँ पर स्टैंडर्ड करोगे ना, सारे एप्लीकेशन एक ही जगह पे आ जाएंगे आपके इस तरह से स्क्रीन पे। और आप चाहो तो इस तरह से करोगे तो आपके एप्लीकेशन अब नहीं आएंगे, यानी कि वो ड्रॉअर वाला ख़त्म हो गया सिस्टम। जिनका मोबाइल लैग वैग करता है वो ऐसा अक्सर करके रखते हैं। और अगर ड्रॉअर वापस से सेट करना है तो होम स्क्रीन पे जाओ, होम स्क्रीन स्टाइल पे जाओ, ड्रॉअर सेलेक्ट कर लो। ड्रॉअर सेलेक्ट करोगे तो आपको एक ऑप्शन भी मिलता है कि जो एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करोगे वो होम स्क्रीन पे भी ऐड होने चाहिए और ड्रॉअर में तो जाएगा ही जाएगा। तो आप चाहो तो इसको बंद भी कर सकते हो। ओके, तो मैं फ़िलहाल इसको बंद करके रखता हूँ क्योंकि सारे एप्लीकेशन अब यहाँ पे ऐड होने की क्या ज़रूरत है जब इसमें सारे एप्लीकेशन मिल ही जाएंगे। अब ड्रॉअर मोड अगर कर लेते हो तो ड्रॉअर मोड में आपको बता दूं तो ड्रॉअर मोड में आपको ये विजेट्स का ऑप्शन भी मिल जाता है और ये ऐप्स मिल जाता है। और यहाँ से आप चाहो तो इसको बाय नेम या फिर बाय कैटेगरी आप यूजेज के हिसाब से कर सकते हो। एक चीज़ और, इसमें ना आपको ऐप सजेशन वगैरह भी मिल जाता है और हॉट ऐप्स का ऑप्शन देखा होगा आपने कि हॉट ऐप हॉट गेम आने लग जाते हैं और उससे बहुत सारे एप्लीकेशन आपके इंस्टॉल हो जाते हैं। तो उसको भी आप चाहो तो यहाँ पे होम स्क्रीन पे जाके ये सजेशन बार को आप बंद कर दीजिएगा, इससे आप सजेशन नहीं मिलेगा। Hot app and hot games को आप ये जो बंद ऑन होगा इसको भी आप बंद कर दीजिएगा, इन दोनों को आपको बंद कर देना है। ओके, तो इतनी सी सेटिंग है इसकी। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।